So guys, my name is Ashish and you are watching Wrestle Stroke. जैसा कि आपको पता होगा कि समर स्लैम दो हज़ार चौबीस के लिए एडवर्टाइज हो चुका है कि वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए गुंथर वर्सेस damian priest का फाइट होगा और आने वाले रॉ के एपिसोड के लिए ये भी अनाउंस्ड है कि दोनों सुपरस्टार का हमें फेस ऑफ देखने को मिलने वाला है। तो इसी चीज़ पर डिस्कस करेंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जाओ जाके सब्सक्राइब कर लो और चलिए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में ही मैं आपको बता चुका हूं कि इस साल के biggest party of summer summer slam दो हज़ार चौबीस में हमें वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए गुंथर वर्सेस damian priest का फाइट होने वाला है। गुंथर एक नंबर वन कंटेंडरशिप को नहीं जीतते हैं, बल्कि गुंथर एक किंग ऑफ the ring के टूर्नामेंट को जीतते हैं। वो रैंडी ऑर्टन को हराते हैं और काफ़ी दिन से डब्ल्यू डब्ल्यू ई अनाउंस कर रही थी कि जो भी इस वाले टूर्नामेंट को जीतेगा वो समर स्लैम में या तो वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप के लिए या तो अनडिस्प्यूटेड डब्ल्यू डब्ल्यू ई championship के लिए जाने वाला है। तो गाइस गुंथर इस वाले मैच को जीतते हैं और गाइस ये वाला मैच जो है वो अनाउंस हो चुका है समर स्लैम दो हज़ार चौबीस के लिए। और गाइस आपको पता होगा कि ये वाला जो मैच है वो लगभग दो महीने पहले से ही कंफर्म हो जाता है, लेकिन गाइस डब्ल्यू डब्ल्यू ऑफिशियल अभी से लगभग दो वीक के पहले वाले रॉ के एपिसोड में करती है। और गाइस इसी को देखते हुए डब्ल्यू डब्ल्यू अनाउंस कर रही है कि आने वाले रॉ के एपिसोड में हमें गुंथर एंड damian priest का एक फेस ऑफ देखने को मिलने वाला है। मेरा कहने का मतलब ये है और डब्ल्यू डब्ल्यू ये हमें बता रही है कि एक ही रिंग में ड्रू मैकिंटायर नहीं बल्कि damian priest and Gunther जैसे सुपरस्टार रहेंगे। दोनों सुपरस्टार का फेस ऑफ होने वाला है। अब देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि जब इन दोनों सुपरस्टार का हमें फेस ऑफ देखने को मिलता है तो क्या मतलब सिंपल सा एक सेगमेंट होता है माइक वाला और प्रोमो देखने को मिलता है, या ऐसा भी होता है कि ये दोनों फिजिकल चले जाते हैं और ऐसे करके हमें हिंट मिल सकता है कि समर स्लैम दो हज़ार चौबीस में ये वाला जो फाइट है दोनों बिग सुपरस्टार के बीच में काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। लेकिन गाइज मेरे ख्याल से आने वाले रॉ के एपिसोड में जब इन दोनों सुपरस्टार का कोई सेगमेंट को डब्ल्यू डब्ल्यू ई बुक करेगी तो हो सकता है कि नॉर्मल सा हमें प्रोमो का कोई सेगमेंट देखने को मिल जाए। मे भी हो सकता है कि ये दोनों फिजिकल भी जा सकते हैं, एक दूसरे पे अटैक भी कर सकते हैं। लेकिन गाइज अभी के लिए ये वाला जो सेगमेंट है अनाउंस हो चुका है, तो होप करता हूँ कि वीडियो आपको हेल्प करेगी। Bye bye friends.